डियर फ्रेंड्स, क्या आपके घर में भी एक dog है? आप नया dog लेके आए हैं शायद और आप उसकी प्रॉब्लम्स बहुत सारी फेस कर रहे हैं, जैसे उसकी शुशु पॉटी की हैबिट कैसे बनानी है, उसकी ग्रोथ प्रॉपर नहीं आ रही, उसका हेड फेस अच्छा नहीं ग्रो कर रहा, उसका बॉडी वेट गेन नहीं हो रहा, या वो ओवरवेट हो जा रहा है, उसकी टम्मी जो है वो बहुत ज़्यादा फूल जा रही है, ब्लॉटिंग हो जा रही है। ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जिसके लिए हमें एक्सपर्ट एडवाइस की ज़रूरत रहती है। मैं baadal bhandaari हूँ और मैं पिछले 25 साल से dogs ब्रीड कर रहा हूँ और मैं बिहेवियरिस्ट हूँ। मेरे साथ में एक german shepherd बेबी है, आप इसकी क्वालिटी, आप इसकी टाइप देख सकते हैं। इसका नाम शेरा है और ये थ्री मंथ्स का बेबी है। इसका 12.2 केजी बॉडी वेट है आज। ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो बच्चा जो आपके घर पे है। एग्जैक्टली मैं आप ही की बात कर रहा हूँ और आपके उस बच्चे की बात कर रहा हूँ जो आपके घर पे है, जिसे आप खाने को दे रहे हैं लेकिन आपको ये पता नहीं कि कितना देना चाहिए। उसको हेल्थ टॉनिक जो है डेफिनेटली कैल्शियम की रिक्वायरमेंट है, लेकिन उसको कैल्शियम कितना देना है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। उसको हेल्थ टॉनिक्स में लिवर कितना है और लिवर की पर्पज़ क्या है। लिवर का बहुत सारे dogs को स्किन की प्रॉब्लम आ रही होती है, बहुत सारे dogs की एपेटाइट पुअर होती है, could be so many reasons. कई बार होता है हमारे बच्चों के ऑर्गन्स वीक होते हैं इंटरनली, वो बाय बर्थ भी हो सकते हैं, और कई बार होता है वेदर के हिसाब से हो सकता है, जैसे एलर्जीज हो जाती है, स्किन प्रॉब्लम हो जाती है। बहुत बारी होता है हमारी Diet उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है और हमें ये पता नहीं होता कि हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं, बार बार ट्रीटमेंट कर रहे हैं और बार बार हमारा dog जो है दस पंद्रह दिन ठीक रह रहा है, वो फिर से उसको वॉमिटिंग स्टार्ट हो जा रही है, दस बारह दिन ठीक रहा है फिर से लूज मोशन स्टार्ट हो जा रहे हैं, या स्किन की प्रॉब्लम फिर से हो जा रही है। वो कहीं बाहर से सोर्स नहीं लेके आ रहा, समटाइम्स हमारी Diet उसके लिए बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबल है। और उसको क्योर करने के लिए कई बार होता है हमें सिर्फ थोड़ी सी चीज़ों को बैलेंस करना है, ऊपर नीचे करना है। और बहुत बारी हम सिर्फ नॉन वेज पे ही बेस करते हैं। हम हम लोग सोचते हैं, एक आम आदमी सोचता है यार dog मतलब चिकन, चिकन देते रहो, चिकन देने से हमारा dog हेल्थी हो जाएगा। ऐसा नहीं है। चिकन में प्रोटीन हो सकता है, थोड़ा बहुत कैल्शियम उसकी बोन में हो सकता है, या अगर हम मटन देते हैं उसमें फास्फोरस होगा, लेकिन कैल्शियम का जो सोर्स है वो चिकन नहीं होता। तो हमारे dog को हेल्दी रखने के लिए एक बैलेंस फूड बहुत ज़रूरी है। मैं बार बार क्यों बोलता हूँ मालूम है? N number of calls are there जो हम डेली रिसीव करते हैं, भैया हमारे dog की फ्रंट लेग्स ख़राब हो गई, हमारे dog की पिछली टांगें ख़राब हो गई, हमारे dog की पिछली टांगें जो है ना वो वीक हो गई हैं, क्रॉस करने लग गई हैं अंदर को, या वो खेलते खेलते कभी सोफे से जंप कर देता है और उसकी स्पाइन पे स्ट्रेन आ जाता है। समटाइम्स dog गीले फर्श पे भाग रहा है, भागते भागते उसको चोट लग जाती है और अक्सर dog उसको आ, जो डॉक्टर हैं वो बोल देते हैं वो हिप डिस्प्लेसिया, लेकिन वो इंजरी की वजह से हुआ है। आप उस चीज़ को समझिए। और वो सारी की सारी चीज़ें जो वो क्योरेबल है।
अगर आपके dog के बाल बड़े नहीं हो रहे, आपको लग रहा है मेरे dog के जो बाल हैं उन्होंने एक्सेस लॉस हो रहा है उसके बालों का, तो उसके लिए जो उसकी स्किन की जो कंडीशनिंग है उसके लिए आपको एक एक्सपर्ट एडवाइस चाहिए, बैलेंस फूड चाहिए, हेल्दी फूड चाहिए, उसको फाइबर चाहिए। कितना फाइबर चाहिए बहुत मैटर करेगा। उसको हम फ्रूट्स दे सकते हैं, कौन से फ्रूट्स दे सकते हैं बहुत मैटर करते हैं। हर dog की अलग रिक्वायरमेंट है। अब ये german shepherd है तीन महीने का, लेकिन बारह के जी का है। बहुत बड़ी तीन महीने का german shepherd मैंने देखा चार पाँच के जी का होता है, छः के जी का होता है, लेकिन वो डिपेंड करता है ब्रीडिंग पे। लोग बोलते हैं भैया आप बार बार बोलते हो ये मेरी ब्रीडिंग है, ऑफकोर्स भाई मैं प्राउड ब्रीडिंग कर रहा हूँ तो मैं बोलूँगा ना ये this is my quality. Diet schedule है dog के लिए, वो मालूम है किस लिए इंपॉर्टेंट है, ताकि वो सारी ज़िंदगी जितना जीना है उसने बारह साल जिए पंद्रह साल जिए, वो बहुत हेल्दी ग्रोथ रहे उसकी, हेल्दी फिट रहे। ग्रोथ तो बारह पंद्रह महीने ही पहले के आने हैं। अगर जाइंट ब्रीड है तो अलग बात है, अदरवाइज बारह पंद्रह महीने में dog बड़ा हो जाता है। और फिर उसके जॉइंट्स अगर स्ट्रांग होंगे तो उसको जॉइंट्स की प्रॉब्लम फ्यूचर में नहीं आएगी, उसको पैरालाइज होने के चांसेस बहुत कम रहेंगे अगर उसका नर्वाइन सिस्टम अच्छा है। अगर उसका लिवर स्ट्रांग है, अगर वो कभी बीमार भी पड़ेगा तो वो रिकवर बहुत जल्दी हो जाएगा। अगर उसके कोट कंडीशनिंग अच्छी है तो उसके बाल कम झड़ेंगे, उससे स्मेल नहीं आएगी, उसे डेंड्रफ नहीं पड़ेगी। कई बारी होता है कि हम लोग कुछ भी dog को खिलाते रहते हैं और उसकी ब्लॉटिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है, पेट बहुत ज़्यादा फूल जाता है, वो बार बार पॉटी करता है, एक्स्ट्रा पॉटी करता है, लेकिन वो हम अगर चाहें, अगर हम उसे बैलेंस करें तो जो उसका जो पॉटी एक्स्ट्रा करने वाला जो सिस्टम है वो भी क्योर किया जा सकता है। Dog फिट होगा ना तो जो ऑनर है वो बिल्कुल टेंशन फ्री रहेगा, वरना हमें बार बार वेट के पास जाना है, बार बार हमें उसे ट्रैवल करवाना है, जो वो ट्रैवल करवाना भी नहीं चाहता, ट्रैवल करना नहीं चाहता, रादर वेट के पास जाना भी dog को पसंद नहीं होता, फिर भी हमें सिक्स मंथ्स में एक बारी उसको लेके जाना पड़ता है। अब ये जो है शेरा थोड़ा सा अपसेट हो रहा है, बोल रहा है मुझे क्यों टेबल पे बिठाया हुआ है यार, बड़ा हो गया वीडियो। सो आई होप ये जो वीडियो बनाई आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप किसी भी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे वीडियो मिस ना करें। साईं दया करेंगे मुझ पे, आप पे, शेरा पे, सारी दुनिया के फर बेबीज पे, सारी दुनिया के फर बेबी के ऑनर्स पे। Thank you so much, love you all, bye bye.
Your Friends Forever.